आज बात करेंगे कि मर्न स्टैक कैसे सीखे, पहले क्या सीखे, बाद में क्या सीखे, कैसे मास्टर करें, लेकिन किस तरह से सोचे, किसी जब आपको सीखना है, जब आप B.T.E.T. की डिग्री लेने जाते हो, तो डिग्री का एक स्ट्रक्चर होता है, और डिग्री क्यों ले अनियवरित में जातनी चाहिए, कब तक सीखना चाहिए, क्या चाहिए, और तीसी चीज है कि हमारा एक्च्छल फिर्स्ट एम स्मझ है, एक बार एक नियुक्त बहुत से जरूरी ये या लुश्य जरूनी करते हैं, हम लोग बहुत ही लंबीratos्परन बहुत से साड़ जरॉत माइल स्टोन तो यहां पर एक चोटा सा पीक यहां है एक चोटे से पीक यहां है और एक पीक यहां है और फिर चर्णी आगे बढ़ती रहती है , तो थोड़ा सा में मैं सुनदर कर देता हूं उसको ड्याइंग कर देता हूं तो यह अपको भी अच्छा लगे तो यह हमारे पीक है यह चा Tein और एमएट्था है और आप यहां खड़े हो आप यह आपको जूँना देता हं प्यारा से एकिन्सान पिन है नहों और यह आपने cap पहनी होई और बैग लिया होा है और आप चलने को त्यार हो ठीक है यह है आपके मon sag की जरणी एक स्जिकने के सबै depends होता क्या है तो मैं ज। पेले video बनाई है मौंजस्टक कैसा होता है कि M for mongodb, e for express, r for react और n for node, quickly यह बता देते हैं क्या क्या करता है, react जो है वो front end करता है, node जो है वो running environment, runtime कहते हैं, इसको इसके उपर ही सब कुछ चलता है, front end और back end में, mongodb हमारा database है, db है नाम में ही, और express हमारा server run करता है, यह भी काफी clear है, तो यह हमारे mongodb, express, react और node हमारे merge stack है, अब सबसे important question अभी आता है हमारे पास, कि हम merge stack सीख क्यों रहे हैं, ठीक है, हम क्यों सीख रहे हैं यह merge stack, हमें क्या आवशकता क्या पढ़ गई है merge stack सीखने की, यह सबसे important question है, क्या आवशकता है, तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए job, और हमें सिर्फ job नहीं चाहिए, हमें उसके बाद चाहिए career, और दोनों में क्या अंतर होता है, जॉब में आपको एक salary मिलती है, और career में, वो salary जो है, वो increase होती रहती है, है ना, यहीं अंतर है, जैसे driver का job job होता है, BPO का job job होता है, पैसे मिलता है, और career में, आपकी salary साल दर साल, महीने दर महीने बढ़ती रहती है, तो learn stack आपको एक career प्रोवाइट करता है, तो दो चीज़े समझने के लिए जरूरी है, एक तो starting point चाहिए, ठीक है, कहीं से job शुरू होना चाहिए, और दूसरा regular learning चाहिए, और growth चाहिए, नहीं तो नहीं होगा, नहीं तो career नहीं बनेगा, तो यह चीज़ हम समझ जाते हैं, जब भी हम किसी road map को देखें, जब भी हम कोई training की structure को देखें, हम कुछ सीखने की कोशिश करें, तो हमें अपने लिए पहले यह चीज़ हमें जरूरी है, कि हम कहां से शुरू करना चाहते हैं, हम कैसे जाना चाहते हैं, तो अगर मैं बोल स्विच का milestone या बड़ी salary का milestone, और इस job के milestone को पहुचने के लिए, promotion के milestone को पहुचने के लिए, बीच में क्या क्या चीज़ा करनी पढ़ते हैं, हम उनके बारों ही बात करेंगे, लेकिन जो मेरा पहला milestone है, जिसके लिए हमें जो job पे पहुचना वो तभी हो सकता है, जब मु तो हम यह नहीं सोचते हैं कि हमें क्या-क्या सीखना है, क्या क्या करना है, oh my god कितना बड़ा सी rebus है, हम यह सोचते हैं कि proof of work यानी projects बनाने के लिए, recruiter को दिखाने के लिए, हमें कितना चाहिए क्या चाहिए, इस proof of work से पहली job कितने की लगेगी, यह भी समयना जज़ूरी है कि यह सब चीज़े क्लियर करना जरूरी ताकि जब आप एक लंबा रास्ता देख पाते हो आपको एक ट्रेक जाना है आपको पता है यार 20 किलमेटर चलना है लेकिन आज तो पहुंचना नहीं है न अराम से पहुंचना है पहुच जाएंगे अच्छा 25 किलमेटर का ट्रेक ह कर लेंगे क्योंकि हमें पता है कि there are different base camps along the way and हम रुक रुक करकर के पहुच जाएंगे तो यह समझना जरूरी है तो भाहिया जॉब कितने की लगेगी किस जॉब के लिए हम यह बात कर रहे हैं तो हम यह जॉब बात कर रहे हैं 3-5 लाक रुपे की जॉब और प्रमोशन कैस सब कुछ project बनाना है पहली जॉब लेनी है पहली जॉब के एक से दो साल बात promotion लेना है 30-50% hike लेके उसके एक से दो साल बात switch करना है तो हमारे पास पता है हमें 4-5 साल के journey है आराम आराम से करना है कोई हर बड़ी नहीं सब कुछ आज ही नहीं सीखना है आज अगर हम से कितना अंतर पड़ता है हम तो 5 साल की journey की बात कर रहे है और अगर आप 5 साल की journey नहीं सोच रहे हो learning को लेकर growth को लेकर career को लेकर तो फिर ये वीडियो helpful नहीं होगा और कोई वीडियो helpful नहीं हो क्योंकि आपको चाहिए जटपट तटपट पैसा और वो एक ही तरह से होता ह कुछ दिन में पैसा double पैसा ही पैसा होगा वह सब देखो स्कैम में होता है और स्कैम में नहीं बताता हूं मुझे जो आता है कि career कैसे बनाए वो मैं बताता हूं आपको तो अब हमें पता है कि मैं यहां हूँ मैं यहाँ, तू कहाँ, है ना, जिन्दगी है वहाँ, यहाँ हम लोग है, और मेरा पहला पढ़ाओ है, मेरा पहला पढ़ाओ है, प्रोजेक्ट, है ना, मुझे एक प्रोजेक्ट बनाना है, ताकि मैं दिखा सको रिक्रूटर को कि भहिया मुझे कुछ आता है, और उसके ज्यादा तो मैं promise करता नहीं हूँ क्योंकि वह repeatable नहीं होता है वह बोलना कि social media पर कि मैं जाके open source कर लूँ और 4 करोड का job लग जाएगा तो बोलना आसान है करना बहुत मुश्किल है और वह 2-4 लोगों का लग भी जाता है मुझे तो ऐसा रास्ता बताना अच्छा लगता है जहां पर 10,000 से 50,000 jobs उपलब्द हों और अगर आप कर लो तो आपको ना तो बहुत English चाहिए ना तो आपको बहुत open source के मौके चाहिए ना तो आपको कोई बहुत सारा luck चाहिए तो मुझे वैसे रास्ते अच्छे नहीं लगते बताना जिसमें बहुत सारा luck involved हो मुझे ऐसा मुझे पहला जर्नी है कि मैं प्रोजेक्स तक पहुँच हूँ इसके लिए मुझे क्या चाहिए रिक्रूटर क्या ढून रहा है सिंपल सी बात है तो मान स्टैक के M को अभी आप भूल जाएए N को अभी आप भूल जाएए E को अभी आप भूल जाएए और सिर्फ R को याद रखिए यही आपको चाहिए आपको चाहिए रियाक्ट यहां से यहां तक पहुँचने के लिए मतलब एक बार फिर से दिखाता हूँ सौरी यहां से यहां तक प रियाक्ट सेखने के जरूरी है कि आपको यावा स्क्रिप्ट अच्छे से आए, जावाइस retir आपको प्रोग्रामिइंग एडाए और अगर आपको रियाक्ट आता है तो आपको क्या बताना है आपको बताना रियाक्ट से मुझे आता नहीं है मैं इसमें एक project बना सकता हूँ और मैं सिर्व project नहीं बना सकता हूँ मैं एक full stack project बना सकता हूँ अब आप बोलोगे कि अरे भाईया आपने कहा full stack project इसका मतलब तो फिर मुझे back end आना चायए नहीं यहीं पर अनतर है एक full stack project बनाने कि लिए आपको ये आना चाहिए कि अगर ये आपका react एक client पर चल रहा है ये एक mobile है, गलती से नहीं समझे कि कुछ और है तो ये एक server से बात कर सकता है ये जो server है, ये एक mock server हो सकता है ये एक Firebase का API हो सकता है ये कुछ भी हो सकता है, ठीक है? ये कुछ भी हो सकता है, बस एक API call कैसे करते हैं, authenticate कैसे करते हैं, ये सब आपको आना चाहिए, कैसे कहा आना चाहिए, फिर से एक बार बात करते हैं, client side, server side क्या magic हो रहा है, वो आपको पहले कुछ projects के लिए और 3-5 लाके jobs के लिए आने के बहुत जरूत नहीं है, तो आपको क कहोगे कि अब मुझे आने लगा है, वो है programming, programming का मतलब फिर से मैं हर बार कहूँगा, कि it is not DSA, DSA is not programming, it is programming जिसमें आपको logic समझ में आता हो, आपको if else आता हो, आपको for loop आती हो, आपको functions लिखने आते हो, more than enough है, अगर इतना आप कर ले रहे हो, तो more than enough है, इतना आपको आत one लिख लेते हैं हम लोग, बड़ा सुंदर बन रहा है ये, तो ये milestone 2 है हमारे लिए, milestone 2 में क्या चाहिए आपको, आपको चाहिए थोड़ा सा तनी सा javascript, अब देखो फिर यहाँ पर भी आप लोग फरस जाते हो, यहाँ पर भी आप गोते खाने लगते हो, यहाँ पर भी आपको बहुत कुछ नहीं चाहिए, यहाँ पर भी आपको javascript में सब कुछ नहीं आना चाहिए, day one से, आपको अगर basic चीज़े आती है, javascript में कैसे logic, if else, for loop, functions वगरा लिखते हैं, और थोड़े मोडे map, थोड़ा reduce, ठीक है, थोड़ा सा आपको functions के बारे में, थोड़ा higher order functions के बारे में हलका सा आता हो, बहुत नहीं, तो भी बहुत है, और थोड़ा आपको वो event loop समझ में आने लगे, तो भाई, आपको बहुत आ गया है, अगर आपने इतना सीख लिया है, तो आपको बहुत जादा javascript आ रहा है, यह बिल्कुल मत सोचिएगा, कि यार मुझे नही नहीं आता, क्योंकि इतना भी बहुत लोगों को नहीं आता, लोग बोलते हैं कि मैं पढ़ रहा हूं, सीख रहा हूं, बट बनाते नहीं है, तो इस तो उनको पता नहीं चलता है, कि उन्हें कितना आता है, ठीक है, अब हम यहां तक बहुँच गे, तो हमारा तीसरा milestone कै, हम थोड़ा सा, थोड़ा सा नहीं, काफी सारा react सीख लें, और react में भी सब कुछ नहीं आना चाहिए, पहले दिन में आपको react का reconciliation क्या होता है, यह जानने की कोई ज़रूत नहीं है, समझने की कोई ज़रूत नहीं है, वो हम बादाएंग कब चाहिए, आपको नहीं चाहिए कि re every day की भी अभी आपको ज़रूत नहीं है, और हाँ, एक चीज़ और चाहिए, आपको यहाँ पर router यूज़ करना नहीं, तो apps नहीं बनेंगे, ठीक है, इसके बीच में छोटा सा milestone और है, यहाँ पर जावा स्क्रिप्ट के बाद, यह वाला milestone, इस milestone में आपको चाहिए थोड़ मेरे भाई, और first के हमें नहीं रहना है, ठीक है, यह हमें दिख रहा है, HTML, CSS चाहिए, फिर react चाहिए, तो हमारा milestone 1 था, 2 था, और 3 है milestone, और फिर 4 है milestone, और अगर आपने इतना पढ़ लिया, अगर हमने इतना पढ़ लिया है, तो हमें enough आता है एक app बनाने के लिए, हमने कई प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं, अगर आप router से शुरू करो, basic CSS लगाओ, थोड़ा bootstrap लगाओ, और उसके बाद उसमें use state से filter लगाना, actions करना, API calls करना, यह सब जरूरी है, तो अगर आप fourth milestone complete कर देते हो, तो आप अराम से अपना project तक बहुत सकते हो, यह आपका fifth milestone है, जहां आपके पास, दो तीन project होने चाहिए, मैंने एक e-commerce का बनाया है, वीडियो, आपको description में डाल देंगे, और एक zomato भी बनाया है, वो भी आप देख लो, और वीडियो बनाएंगे, अभी इसके उपर more coming लिख देता हूँ मैं, ठीक है, आप subscribe रहना, comment करना, किस तरह के आपको चाहिए, लेकिन projects बहुत simple, अगर आप बना कर उसको host कर देते हो, तो आपका बहुत सारा काम हो गया, बहुत सारा काम हो गया, आपको ना, लगता है कि यार मुझे बहुत सीखने की जरूत है, लेकिन बहुत सीखने की जरूत नहीं है, बहुत जादा दिखाने की जरूत है, कि मैंने ये भी कर लिया है, ये भी कर लिया है, ठीक है, ये भी कर लिया है, और ये भी, और ये भी, और ये भी, मुझे इतना आता है, अगर मैं ये 1, 2, 3, 4, 5 दिखा सकूँ, तो बहुत बढ़ी है, इसके बाद क्या होगा, जैसे ही projects बन जाते हैं, आप apply कर सकते हो, बहुत जो है एक ऐसी website है आप यहां जाकर देख सकते हो कि आपको इस से job मिल जाएगी अगर आपको project बनाने आता है तो अगर आप code कर सकते हो तो इतने requirements काफी है इतना जवाब कर लिए आप अब आप apply करना शुरू करो आप बात करना शुरू करो लोगों से ठीक है अब आपको interview की त्यारी करनी है पाँचवे से चट्टे में आपको थोड़ा interview की त्यारी करनी है इसमें यहां पर आपको थोड़ा interview questions रखने होंगे interview questions रटने होंगे यह java script के question होते हैं यह जब आपको आगया तो आप यहाँ पर थोड़ा सा थोड़े से machine coding round के questions बना लो छोटे छोटे यह भी मैंने video बनाया हुआ है इसको भी मैं डाल दूँगा description में machine coding round के और उसके बाद थोड़े से again react के कि भाई या SSG क्या होता है SSR क्या होता है और यह सब videos भी मैंने बना दिया है यह भी सारे के सारे videos channel के उपर है ठीक है और फिर reconciliation कैसे होता है यहाँ आपको समझने की ज़रूत है सोचो कितनी दूर है यह चीज़ समझना और आप पहले ही theory से शुरू करते हो आप पहले ही theory समझना चाहते हो यह नहीं की project बना कर पहले मैंने अपनो luck बड़ा कर दिया कि अरे भाई मेरे लिए भी job ढूंड़ो और जब job तो के ढूंडी जा रही है तब तक मैं यह 3-4 चीज़े और कर लिया तो मैंने 5, 6, 7, 8, 8 माइलस्टोन अगर आपने इतना कर लिया तो 9 माइलस्टोन पर आपकी job लग जाएगी और आपको बहुत अच्छी starting की job लग जाएगी तो देखो यह है first job का माइलस्टोन इतना ही है इसके हर एक part पर एक video बना हुआ है दो videos बने वे हैं आपको चैनल को देखना है, समझना है मन को थोड़ा शांत करना है और काम पे लगना है इसके बाद अगर हम यह वाला देखें तो job से promotion और promotion से switch में कहां पे mongos सीखेंगे कहां पे express सीखेंगे कहां पे note सीखेंगे कहां पे और CSS सीखेंगे कहां पे react advance सीखेंगे वो सब भी बताऊंगा लेकिन आज हमारे पास समय कम है तो अगली वीडियोज में बताएंगे इसका part 2, इसका part 3 आएगा कि express में क्या सीखना है, कब सीखना है, कितना सीखना है और हम लोग इसी milestone पे इसी graph पे आगे बढ़ते चलेंगे इसके लिए तुम्हें share करना, like करना, comment करना बहुत जरूरी है ताकि मुझे मज़ा है बनाने में और subscribe करना बिल्कुल मत भून ला क्योंकि अगर बन गया तो देखोगे कैसे